श्री सोमनाथ संस्कृत यूनिवर्सिटी संस्कृत भाषा और उसमें नहित शास्त्रों के प्रचार प्रसार एवं समवर्धन की लोग पुरोष सर्दार वल्लभाय पतेल जी की दीर्ग दिश्टी का परिणाम है इस यूनिवर्सिटी की स्थापना तत्कालीन बुख्य मंत्री एवं वर्तमान प्रधान मंत्री श्री नरेत्र बोधी जी के द्वारा 2005 में हुई है यहां संस्कृत भाषा में निबद्ध वेदो इवं शास्त्रों का गुर्वत्ता पूर्ण अध्ययन पारंपरिक पद्धती से करवाया जाता है UGC के द्वारा इसे 12B तथा 2F की मानेता प्राप्त है अपनी उद्ग्रोष्ट कार्य पद्धती के कारण नैक के द्वारा इसे A प्लस ग्रेड प्राप्त हुआ है संपूर्ण गुजरात में युनिवर्सिटी संगलगन 38 संस्कृत महा विद्ध्याले 51 डिप्लोमा केंद्र, एकेस PGDCA केंद्र और एक रीसर्च सेंटर भारतिय विद्ध्याओं को जन जन तक पहचा रहे है सर्वेब्यो नमो नमहा स्री सोमनात संस्कृत विश्व विद्ध्याले बुजरात नी एक मात्र संस्कृत युनिवर्सिटी छे स्री सोमनात संस्कृत विश्व विद्ध्याले सरल मानक संस्कृत ना माध्यम थी संस्कृत सास्त्रों नू अध्यापन अध्याइन करावेचे अने संस्कृत सास्त्रों ना संरक्षन नू अने प्रचार प्रशार नू कारियपन करेचे युनिवर्सिटी के बरिसर में प्रभास, जोती, नामक, शैक्षणिक भवन में युनिवर्सिटी संगलग्न, महा विद्याले एवं अनुसनातक विभाग कारे रथें। यहां विद्वान प्रध्यापकों द्वारा वे, व्यात्र, पुराण, जोतिश, सार्वदर्शन एवं साहित्य इन छे शास्त्रों का अध्यापन करवाया जाता है। युनिवर्सिटी के द्वारा यशास्वी छात्रों को बी-ए शास्त्री, एम-ए आचारि एवं पी-एजडी विद्यावारिधी इत्याधी पारंपरिक पद्वियां दी जाती है। गत वर्ष से यहां इंटेग्रेटड बी-ए बी-एट पार्ठिकरम भी प्रारंब हो चुका है। कर्मकांड, संस्कृत टीचे, मंदेर व्यवस्थापत, योग, वास्तु और जोतिश विशयक डिप्लोमा पार्ठिकरम भी विश्व विद्याले में चलाया जाते है। अनुसनातक भवत में जेनरल संस्कृत एवं हिंदू स्टडीज में एम ए पार्ठिकरम भी चलाया जाता है। शास्त्र शिक्षन के साथ साथ हिंदी, गुजराती, अंग्रेजी, कंप्यूटर इत्यादी आधुनिक विशयों का अध्यापन यहां करवाया जाता है। वर्तमान काल में योग के महत्व को देखते हुए योग को बढ़ावा देले हितु पातंजल नामक एक विशाल योग भवन युनिवरसिटी परिसर में बनाया गया है। युनिवरसिटी समुद्र के अत्यंत निकट हरे भरे शुद्ध वातावरण में स्थित है। इसका प्रवेश द्वार प्राचीन शिल्पकला का अभी दिय प्रतीक है। परिसर में स्थित त्रिवेणी नामक युनिवरसिटी का प्राशासनिक भवन एक एतिहासिक भवन है। लगभग देईस हजार शास्त्र ग्रंथों, संदर्ब ग्रंथों एवं विरल ग्रंथों से युक्त युनिवरसिटी का ब्रहसपती नामक रंथाले का भी निर्मार्ट समपूर्थी पर है। उनिवर्सिटी में सभी सुपिधाओं से युक्त बालक चात्रावास एवं बालिका चात्रावास उपलब्द है। उनिवर्सिटी में स्थित नर्म नाराण यग्यशाला में नित्य यग्यानुष्ठान विद्यार्थियों के तेज की अभिवृद्धी करता है। शास्त्रों के अध्ययन के साथ साथ शारीरिक स्वास्त एवं संगभावना हितु। बिक्रम नामख खेलकूप का एक मिशाल मैदान बनाया गया है। सभी आदुरिक यंत्रों से जुप्ट एक वियायाम शालाथ पिद्यार्थियों के लिए बनाय गई है। शास्त्रों के अध्ययन के साथ साथ संशोधन रुत्ती को भी यहाँ प्रोचसाहन दिया जाता है। इसी के फल स्वरूप युनिवर्सिटी द्वारा 70 से अधिक उत्कृष्ट गंथों का प्रकाशत किया जा चुका है। प्रती वर्ष यहाँ अनेक कारेशालाओं, विद्वत व्याथ्यानों और राष्ट्रिय एवं अंतराष्ट्रिय विद्वत संगोष्टियों एवं परिसंबादों का आयोजन होता है। युनिवर्सिटी में श्री नामक अत्याधुनिक अतिति ग्रहकावी निर्मान पूर्णता पर है। राष्ट्र के सांस्कृतिक विकास में ये युनिवर्सिटी ऐसा ही योगदान भविश्य में भी देती रहेगी। क्योंकि हम मानते हैं कि गुर्वत्ता एक यात्रा है। गंतव्यस्तान नहीं पूर्णता गौरवाए। इस अपने धे वाक्य को सार्थक करने हितू गुर्वत्ता के इस अनंत मार्ग पर युनिवर्सिटी सदैव मागस्त रहेगी।